स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा चार से पाँच के लिए विषय हिंदी का Grahkarya. इससे पहले हमने इंग्लिश का Grahkarya भी किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर पहले उसको करें, फिर इसको करें। तो चलिए देखते हैं। इसमें हम वाक्यों में काल भेद बताएंगे, जिसमें भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल हमें बताना है। पहला प्रश्न है, अभिषेक खा रहा है। अभिषेक क्या कर रहा है? खा रहा है। अभी भी चल रही है वह क्रिया, तो क्या हो जाएगा? वर्तमान काल। अमित कल मेला देखना जाएगा। जाएगा हो गया, मतलब कि भविष्य कर रहा है वह, तो भविष्य काल हो गया। अगला है, शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था। जहाँ था आ जाएगा वह भूतकाल होता है, तो भूतकाल हो गया। रेलगाड़ी कल समय पर आई थी, फिर थी आ गया, तो भूतकाल। अगला है, नीरज अपने मित्र को पत्र लिखेगा, लिखेगा मतलब कि भविष्यकाल। कल लड़के क्रिकेट खेलने गए थे, तो भूतकाल। अगला है, पिताजी समाचार पत्र पढ़ रहे हैं, वर्तमान काल। हैं आता है कहीं भी तो वर्तमान काल होता है। अगर था, थी, थे आते हैं तो भूतकाल होता है। और लास्ट में गा तो वह भविष्य काल होता है। अगला है, पहाड़ी पर बर्फ पड़ी थी, भूतकाल। रवीना स्कूल जा रही है, वर्तमान काल। हम नाना जी के घर चलेंगे, चलेंगे गए नहीं है, भविष्य काल। लीला खाना खा रही है, वर्तमान काल। गोकुल पुस्तक पढ़ रहा था, भूतकाल। दुकानदार ने लड़की को मिठाई दी, वर्तमान काल। हम आठ बजे टीवी देखेंगे, भविष्य काल। पिताजी दस बजे वाली गाड़ी से जाएंगे, भविष्य काल। तो इस प्रकार था हमारा आज का ये कक्षा चार से पाँच के लिए हिंदी का Grahkarya. इसी प्रकार जुड़े रहिए चैनल के साथ, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।